हमीरपुर लोकसभा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार राजेंद्र राणा जी siyaasat Ke Khiladi में आज हमारे साथ हैं। निर्दलीय विधायक के तौर पर इस्तीफा देकर वो कांग्रेस में शामिल हुए और कांग्रेस के टिकट पर अब हमीरपुर से चुनाव मैदान में उतरे हैं। Day and Night News में सबसे पहले तो आपका स्वागत है राजेंद्र राणा जी। हमीरपुर से कांग्रेस ने आपको ही क्यों चुना?
देखिए, मैं 2012 में आज से ठीक सवा साल पहले जिला हमीरपुर के सुजानपुर चुनाव क्षेत्र से मैं इंडिपेंडेंट चुनाव मैंने लड़ा और वहाँ की जनता ने मुझे चौदह हज़ार एक सौ छियासठ मतों से लीड दे के मुझे विधानसभा में भेजा। उसका कारण था कि सुजानपुर चुनाव क्षेत्र की जो जनता थी, उन्होंने मुझे चुनाव लड़ने के लिए कहा और इसलिए कहा कि पिछले लगभग चौदह वर्षों से उस क्षेत्र की जनता की मैं सेवा कर रहा था और जब सेवा की गई तो न तो मैंने किसी की जाति पूछी, ना किसी का धर्म पूछा, ना मजहब पूछा और ना ही किसी का काम और सेवा करते समय उसकी पार्टी पूछी। और जब मैंने चुनाव लड़ा तो वहाँ की जनता ने भी कोई पार्टी नहीं देखी, उन्होंने भी राजेंद्र राणा को वोट दिए। मुझे लगता है कि आज कांग्रेस पार्टी ने इतना बड़ा मान सम्मान मुझे दिया है। मैं धन्यवाद करना चा, चाहता हूँ कांग्रेस के नेतृत्व का, मैडम सोनिया जी का, श्री राहुल गांधी जी, श्री वीरभद्र जी और पूरी पार्टी का कि उन्होंने मेरे ऊपर विश्वास किया है। और विश्वास की वजह यही है कि लोकतंत्र में व्यक्ति की लोकप्रियता वोट में कितने उसको वोट डले हैं उससे आंकलन किया जाता है। और यही कारण है कि हिमाचल प्रदेश के इतिहास में इंडिपेंडेंट विधायक के नाते सबसे ज़्यादा लीड आज तक के इतिहास की चौदह हज़ार एक सौ छियासठ मतों से मुझे वहाँ की जनता ने आशीर्वाद देकर दी है।
यही विश्वास है कि कांग्रेस पार्टी ने जताया और आपको यहाँ से उतारा। हालाँकि आप बाहरी कैंडिडेट कहे जा सकते, संगठन के अंदर से नहीं, ये मतभेद भी सामने आया था। आपको लगता है अभी भी कांग्रेस के बीच में मतभेद हैं आपको लेकर?
देखिए, मैं तो इसको मतभेद नहीं कहूँगा। मैं पिछले लगभग एक साल से कांग्रेस के साथ एसोसिएट मेंबर था और कांग्रेस के हर कार्यक्रम में मैं रहा हूँ। कांग्रेस की जो नीतियाँ, जो कार्यक्रम थे, पॉलिसीज़ थी, उसके साथ मैं रहा हूँ। रही विरोध की बात, मुझे लगता है कि कहीं भी किसी भी व्यक्ति ने मेरा व्यक्तिगत तौर पर विरोध नहीं किया है। ये बात जरूर उठती रही है कि संगठन की बात, उसका कारण था कि मैं तो कांग्रेस पार्टी का मेंबर नहीं था, जैसे ही, क्योंकि मैं मेंबर नहीं बन सकता था। जैसे ही मैंने रिज़ाइन किया,
अगले दिन आपको टिकट थमा दी गई।
मुझे मैं, मैं पार्टी का मेंबर बना और अगले दिन टिकट इसलिए दी कि मैं संगठन में आ गया। और जहाँ तक विरोध की बात है, विरोध किसी ने मेरा व्यक्तिगत तौर पर नहीं किया है। और चुनाव में टिकट तय होने से पहले हर व्यक्ति अपने किसी भी कैंडिडेट को लेकर अपनी राय दे सकता है। किसी के पक्ष रखना, किसी के बारे में राय देना, it does not matter कि वो मेरा विरोध कर रहे हैं। मैं किसी का भी पक्ष रखूं, वो मेरी अपनी राय है। परंतु पार्टी जब टिकट देती है तो कई पहलुओं को देखकर, कई अपनी जो आ, आ, इन, इन, उनकी अपनी जानकारियाँ उनको लेकर, सभी पहलुओं को ध्यान में रखकर, मेरिट डीमेरिट सभी चीज़ों को देखकर ये चीज़ें तय की जाती हैं और पार्टी तय करती है।
आपको लगता है लेकिन इससे जो ज़मीनी कार्यकर्ता हैं, वह जो लोग वहाँ से जुड़े हुए हैं, उनमें कुछ ना कुछ रोष उत्पन्न होता है, और क्या यही वजह है कि कांग्रेस में पार्टी के लोग आपका साथ खुलकर नहीं दे रहे, सिर्फ मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह जी आपके साथ चुनाव प्रचार में नजर आ रहे हैं, बाकी नेता दिखाई नहीं देते?
देखिए, ऐसा है, ये सब कई बार मीडिया में क्रिएट की जाती हैं चीज़ें। हकीकत यह है कि 18 तारीख को जैसे मुझे टिकट मिली और मैं अपने चुनाव क्षेत्र में अपने गांव तक गया तो जगह जगह लगभग बीस हज़ार लोगों ने मेरा सड़कों पर उतरकर स्वागत किया है। और जो स्वागत किया है वो आम जनता ने किया है, वहाँ के सभी नेता जो लोग थे उन्होंने किया है। दो तीन लोग नहीं आए थे, उसका कारण था कि उससे एक दिन छोड़कर 20 तारीख को श्री राहुल गांधी जी की धर्मशाला में रैली थी, उसमें व्यस्त थे। अब जहाँ भी मेरे कार्यक्रम हो रहे हैं सभी लोग संगठन के मेरे साथ चल रहे हैं। और आज मैं ये कह सकता हूँ कि एक भी व्यक्ति मुझे कांग्रेस पार्टी में नज़र नहीं आ रहा है जो मेरा विरोध कर रहा हो या मेरा साथ ना दे रहा हो। सभी मिलकर इस चुनाव को लड़ रहे हैं।
अनुराग ठाकुर यहाँ से हमीरपुर से आपके सामने एक मजबूत उम्मीदवार हैं, दो बार लोकसभा चुनाव यहाँ से जीत चुके हैं। कितना, कितनी चुनौती है आपके सामने?
देखिए, चुनौती, हर व्यक्ति चुनौती को समझकर चुनाव लड़े, मैं नहीं समझता कोई चुनौती वाली बात है। ये जो लोकतंत्र है, लोकतंत्र में फैसला तो जनता ने करना है और मैं समझता हूँ कि जनता ठीक फैसला करेगी। अनुराग जी दो बार चुनाव जीते हैं और मेंबर पार्लियामेंट हैं, हम उनका मान सम्मान करते हैं। परंतु जैसे ही मैंने प्रचार शुरू किया और मैंने लगभग मैक्सिमम दो कॉन्स्टिट्यूंसी को छोड़कर मैं सभी कॉन्स्टिट्यूंसी टच करके आया हूँ। एक बात आम जनता में जो चल रही है, आम व्यक्ति जो कह, कह रहे हैं कि अनुराग जी अपने चुनाव क्षेत्र में चुनाव जीतने के बाद बहुत कम लोगों के साथ मिले हैं।
क्योंकि जिस व्यक्ति के पास बहुत सारे दायित्व होते हैं या दायित्व ले लेते हैं, जिम्मेवारियाँ ले लेते हैं, तो समय नहीं निकलता है। अब समय लोगों को मिला नहीं, लोगों के बीच में आए नहीं, और हिमाचल प्रदेश जो कि एक देवताओं की भूमि कही जाती है, वहाँ के लोग बड़े भोले वाले हैं और वो लोग चाहते हैं कि जिस व्यक्ति को हमने वोटें दी हैं वो व्यक्ति हमारे बीच में आए, हमारे काम करे। परंतु जनता से जब दूरियाँ नेता लोग बना लेते हैं तो जनता भी नेताओं को दूर करने में कमी नहीं छोड़ती।
आपको लगता है इसका फ़ायदा मिल सकता है आपको?
देखिए, मैंने ये, मैं एक बात बड़ी स्पष्ट कहना चाहता हूँ कि मैं ये चुनाव लड़ रहा हूँ कांग्रेस का पार्टी के नेतृत्व में, राजा वीरभद्र जी का आशीर्वाद लेकर, और ये जो चुनाव है मैं किसी की नेगेटिविटी को अपनी स्ट्रेंथ नहीं बना रहा हूँ। मेरी स्ट्रेंथ मेरी पॉजिटिविटी है। मैंने जो चौदह वर्षों में समाज की सेवा की है और मैंने हमेशा ही कहा कि मैं नेता नहीं, मैं एक सेवक हूँ और मैं सेवक के तौर पर ही जनता के बीच में रहा हूँ और आगे भी सेवक बनकर ही रहना चाहता हूँ। लोग जिसको वोट डालते हैं वो चाहते हैं कि ये व्यक्ति हमारी सेवा करे। अगर आप हाई प्रोफाइल हो जाएंगे, अनुराग जी का जो स्टाइल है वो लोगों में ये आम चर्चा है कि वो हाई प्रोफाइल हैं, आम व्यक्ति से दूरी बनाते हैं, आम व्यक्ति से बात नहीं करते हैं और ज़्यादातर समय जो है वो क्रिकेट की दुनिया में, फिल्मी सितारों की दुनिया में व्यतीत करेंगे, तो स्वाभाविक है कि लोग उस बात को स्वीकार नहीं करेंगे। एक मेंबर पार्लियामेंट को पाँच करोड़ रुपया सिर्फ उनको एमएलए लेड, इसका एमपी लेड, एमपी लेड का मिलता है। अगर उसको भी आप जनता तक नहीं पहुंचा पाएंगे तो कहीं ना कहीं जनता ये महसूस करती है।
हिमाचल प्रदेश क्रिकेट संघ के अध्यक्ष भी हैं, आपको लगता है कि उन्होंने क्रिकेट के लिए हिमाचल के लिए कुछ खास किया है, ख़ास तौर पर हमीरपुर के खिलाड़ियों के लिए?
देखिए, मैंने क्रिकेट में कभी इंटरेस्ट नहीं लिया, मैंने कभी क्रिकेट नहीं खेली और ना ही मुझे क्रिकेट का नॉलेज है, परंतु अक्सर समाचार पत्रों में ये बात पढ़ने को मिलती है कि जो खिलाड़ी हैं वो ज़्यादातर जो खेले गए हैं वो हिमाचल के खिलाड़ी नहीं खेले गए हैं, वो बाहर के खेले गए हैं। तो बाहर के खिलाड़ी जो खिलाए गए हैं उससे हिमाचल के जो नौजवान हैं उनमें भी कहीं ना कहीं रोष है और उन्होंने क्रिकेट के लिए स्टेडियम बनाया धर्मशाला में, वो ठीक है, स्वागत योग्य है, अच्छा काम किया है। परंतु जहाँ तक खिलाड़ियों की बात है वो प्रदेश के खिलाड़ी ना खिलाकर बाहर के खिलाड़ी खेले खिलाए गए हैं, उससे कहीं ना कहीं नौजवानों में रोष देखा जाता है। और जहाँ तक क्रिकेट का प्रश्न है, मुझे तो क्रिकेट का इतना नॉलेज नहीं है। मुझे तो एक ही जानकारी है, एक ही चीज़ का नॉलेज है कि मैं समाज के लिए हूँ, समाज के लिए मैं काम कर रहा हूँ और जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनकी मदद कर रहा हूँ।
तमाम आरोप भी लगाए गए एचपीसीए को लेकर उन पर।
देखिए, आरोप मैंने भी पहले पढ़ा है और समाचार पत्रों में भी कि जो एचपीसीए बनाया गया है उसमें एक कंपनी भी बनाई गई है, जबकि ये जो ज़मीन है क्रिकेट स्टेडियम जो धर्मशाला में बनाया गया है, वो सोसाइटी को ज़मीन जो है वो सरकार ने लीज़ पर दी थी और उसके बाद वो सोसाइटी की जो ज़मीन जिसको सोसाइटी को सरकार ने दिया था उसको बाद में कंपनी में कन्वर्ट कर लिया गया। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें समाज में सामने आ रही हैं।
वो तो ये कहते हैं कि बदले की भावना से काम कर रही है कांग्रेस सरकार।
नहीं नहीं, देखिए, बदले की भावना वाली विषय नहीं है। ये विषय है कि आपको लीज़ पर ज़मीन दी गई है, सरकार ने लीज़ पर ज़मीन दे के एक रुपये के पटे पर ज़मीन दी गई है और इसको बाद में आप कंपनी में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये कहीं ना कहीं कमी है या ऐसा नहीं करना चाहिए था।
हमीरपुर में इस बार लगता है त्रिकोणीय मुकाबला है। आम आदमी पार्टी से शहीद कैप्टन विक्रम बत्रा की मां कमल कांता बत्रा भी आपके सामने हैं। लगता है सैनिक वोट डाइवर्ट हो सकते हैं।
अभी मुझे ऐसा नहीं लग रहा है।
क्यों?
और मैं लोगों के बीच में रहता हूँ, मैं जनता के बीच में रहता हूँ, अभी ऐसा कुछ नहीं है। मुकाबला तो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस का ही होगा। और जहाँ तक उनके विक्रम बत्रा जी की माताजी का प्रश्न है, वो चुनाव लड़ रही हैं, हम उनका सम्मान करते हैं और मेरा किसी कैंडिडेट के प्रति कोई विरोध नहीं है। मैं किसी का विरोध ना मैंने किया है ना मैं आगे करने वाला हूँ। मैं अपना एजेंडे लेके चला हूँ। मेरा एजेंडा गरीब का एजेंडा है, मेरा एजेंडा सेवा का है और मेरा एजेंडा डेवलपमेंट का है। और मैं विधायक रहा, सवा साल रहा, वहाँ की जनता ने मुझे बनाया और सवा साल में मैंने अपने क्षेत्र की जो डेवलपमेंट की है उसकी मैंने एक बुकलेट जो है तैयार करवाई है और वो लोगों में घर घर अब बुकलेट जाएगी कि आपके विधायक का एक वर्ष का जो रिपोर्ट कार्ड है, जिन लोगों ने मुझे चुना है उनके बीच में जाना चाहिए। हर व्यक्ति चाहता है, हर वोटर चाहता है कि इसको मैंने चुना है उसका हिसाब लें कि आपने एक वर्ष में क्या किया है, सवा वर्ष में क्या किया है, पाँच वर्ष में क्या किया है। हम भी अपना रिपोर्ट कार्ड सवा वर्ष का जो है वो जनता के बीच में लेके जा रहे हैं। बहुत सारे काम किए और राजा वीरभद्र जी का, मुख्यमंत्री का मुझे पूरा आशीर्वाद रहा, जो मांगा वो मिला। इसलिए हम Full कॉन्फिडेंस के साथ पब्लिक के बीच में जा रहे हैं और चुनाव लड़ रहे हैं।
यानी इन्हीं मुद्दों के साथ आप लोगों के बीच वोट मांगने जा रहे हैं, विकास के मुद्दे को खास तौर। मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल के कभी आप हनुमान कहे जाते थे, बेहद करीबी थे, अब शायद सबसे बड़े विरोधी कह, कह सकते हैं।
मैंने कभी भी प्रेम कुमार धूमल जी का कहीं विरोध नहीं किया। एक भी कोई समाचार पत्र, एक भी क्लिपिंग कहीं बताएं कि
पर बीजेपी तो आपने छोड़ी ना।
देखिए, अगर किसी व्यक्ति को घर से निकाला जाए तो वो सड़क के बीच में तो रहेगा नहीं, कहीं ना तो घर बनाएगा।
मुझे तो छः वर्ष के लिए भारतीय जनता पार्टी ने निकाला। और जहाँ तक हनुमान की बात है, ये ठीक है, मैंने उनकी सेवा की है और निस्वार्थ भावना से की है। और मैं 2003 में उनके साथ जुड़ा और 2007 में मैंने जब टिकट मांगी, मुझे टिकट नहीं दी गई, कोई बात नहीं, सरकार उनकी बनी, हमने फिर उनका साथ दिया। परंतु जब सरकार बनी तो मुझे लगा कि जिस तरीके से मेरे ऊपर पुलिस की रेड्स हुई, पुलिस की रेड्स करवाई, मुकदमे जो हैं वो इंक्वायरियाँ हुई, और उसके बाद भी जो सरकार का जो कार्यकाल रहा उसमें समय समय पर जहाँ भी मैंने कोई काम की बात कही, मुझे पब्लिकली इंसल्ट किया गया। मैंने दस हज़ार दस्तखत करवा के सुजानपुर चुनाव क्षेत्र की जनता के माननीय मुख्यमंत्री उसमें धूमल जी थे, मैंने उनको दिया। पब्लिकली की बात में, it's not a कोई पर्दे के पीछे कमरे की बात नहीं सुना रहा हूँ मैं, पब्लिकली कह रहा हूँ। और वहाँ मेमोरेंडम देते समय मैंने कहा जी कि यहाँ सुजानपुर की जनता चाहती है कि यहाँ पर सब डिवीज़न खोला जाए, एसडीएम का कार्यालय यहाँ पर बनाया जाए, क्योंकि हमीरपुर में पाँच कंस्टिट्यूंसीज हैं, अगर चार में सब डिवीज़न हैं तो मैंने कहा सुजानपुर में भी सब डिवीज़न बनना चाहिए। तो उन्होंने मुझे कहा कि don't try to instigate the people, आप दस्तखत करवा के थोड़ी एसडीएम के कार्यालय मिलते हैं। और मुझे, मैं उस बात से हर्ट हुआ। और अब जब वहाँ की जनता ने मुझे विधायक बनाया, मैंने राजा वीरभद्र जी के समक्ष ये मांग रखी, ये मांग पूरी भी हुई, इम्प्लीमेंट भी हुई। आज वहाँ एसडीएम बैठा हुआ है और पूरा कार्यालय वहाँ चल रहा है। लोगों को सौ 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 किलोमीटर आना जाना पड़ता था, ऐसे भी स्थान थे, सारा दिन लग जाता था लोगों का, किराया खर्च होता था, समय लग जाता था। अब सुजानपुर में एसडीएम का वहाँ पर कार्यालय है, सारे काम वहाँ हो रहे हैं लोगों के। तो ऐसा कई चीज़ें रही हैं। और मुझे छः वर्ष के लिए पार्टी से भी निकाला, अब पार्टी से निकाला तो वहाँ कहाँ बात रह गई है, टिकट इन्होंने नहीं दी है। और नहीं जी नहीं, टिकट देना, टिकट तो मैंने मांगी ही नहीं वैसे, मैंने टिकट अप्लाई नहीं करी, इसलिए नहीं अप्लाई करी कि मुझे पता था कोई टिकट वाला काम नहीं होने वाला है, क्योंकि जो ट्रैक रहा पाँच साल का सरकार का, उसमें जो मेरे साथ व्यवहार रहा वो मुझे मालूम था, इसलिए मैंने टिकट ज़रूर अप्लाई की, पर जनता के बीच में करी मैंने, और जनता ने मुझे टिकट दी और जनता ने मुझे जिताया।
क्या सिर्फ टिकट ना देना वजह थी? नरेंद्र ठाकुर बीजेपी से कांग्रेस में आए, फिर बीजेपी में चले गए हैं, क्या लगता है कुछ ऐसा हो सकता है आगे?
देखिए ऐसा है, अब मैंने पक्के मन से मैं कांग्रेस में हूँ और पंद्रह वर्ष में मुझे भारतीय जनता पार्टी ने कोई टिकट नहीं दी है, मेरा कोई <clears throat> मान सम्मान नहीं किया। अगर कांग्रेस ने इतना बड़ा मान सम्मान मेरा किया है, निश्चित तौर पर ताज ज़िंदगी कांग्रेस की सेवा करेंगे और कांग्रेस की पार्टी में रहकर लोगों की सेवा करेंगे, ये मैंने पक्का मन बनाया। और जहाँ तक नरेंद्र जी की आपने प्रश्न पूछा है, वो उनका निजी जीवन है, निजी उनका अपना, उन्होंने अच्छा और बुरा उन्होंने अपना देखना है। उनको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के बीच में जाकर उनका कोई फ़ायदा होने वाला होगा तो वो उन्होंने अपना देखना है, मैं इस पर कुछ कहना नहीं चाहता।
सुजानपुर सीट आपके विधानसभा सदस्यता छोड़ने के बाद खाली हुई, अब उपचुनाव एक साथ हो रहे हैं सात मई को, लग रहा है यहाँ पे कांग्रेस की जो योजना थी वो असफल हो रही है।
देखिए, योजना असफल नहीं होगी। ये हर व्यक्ति जानता है कि जब मैंने जिस दिन रिज़ाइन किया है, मुझे भी मालूम था कि अभी पचास दिन हैं और पचास दिन के बावजूद अभी हिमाचल प्रदेश के चुनावों की नोटिफिकेशन नहीं हुई थी। अब नोटिफिकेशन नहीं हुई तो स्वाभाविक है कि अगर आपने सीट खाली की है तो वो भी चुनाव होगा। तो इसमें ये नहीं कहा जा सकता, चुनाव तो आज के बाद भी होने थे, अगर वहाँ नहीं होते तो छः महीने बाद के अंदर अंदर होते, होने थे। ये तो बहुत अच्छी बात है कि साथ साथ हो, हो रहे हैं, ये भी काम निपट जाएगा। इसलिए कोई ऐसी ऐसी योजना वाली कोई ऐसा विषय मुझे लगता नहीं है।
ऐसा तो नहीं एक रिस्क लिया यहाँ से छोड़ा और कहीं अगर हमीरपुर में असफल हुए तो यहाँ भी सीट गई।
देखिए, ऐसा है कि आदमी का जो अपना जीवन है ये भी रिस्की है, और आदमी को मैंने इसलिए मैंने रिज़ाइन किया है कि अगर मुझे एक कॉन्स्टिट्यूंसी की सेवा करने का वहाँ की जनता ने मौका दिया था और मैंने अपने सब लोगों को पूछकर ये फैसला लिया, अगर मुझे सत्रह चुनाव क्षेत्रों की सेवा करने का बड़े प्लेटफॉर्म पर मौका मिल रहा है तो निश्चित तौर पर मैंने ये मन बनाया, अपने लोगों की राय ली और मैंने करने का मन लिया। और जहाँ तक सफल और असफल वाली बात है, लड़ाइयाँ और ये काम हौसले से लड़े जाते हैं। मैं ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, मैं कॉन्फिडेंट हूँ। मुझे अपने काम पर भरोसा है और मुझे जनता पर भी भरोसा है और हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस के साथ ही हम ये चुनाव जीतने वाले हैं।
यानी आपको लगता है कि मुकाबला यहाँ कड़ा है अनुराग ठाकुर के साथ या कमलकांता बत्रा के साथ?
देखिए देखिए, मुकाबला कड़ा नहीं कहेंगे, मुकाबला इजी भी नहीं कहेंगे, परंतु ये चुनाव हम जीतने वाले हैं। ये कितने मार्जिन से जीतेंगे ये तो जनता फैसला करेगी, समय बताएगा। ये सोलह तारीख को रिजल्ट आने के बाद पता लगेगा। लोगों ने मन बनाया हुआ है और लोग ये चुनाव जिताने वाले हैं। मैंने कहा है कि जनता फैसला करने वाली है कि जनता को सेवादार चाहिए या फिर हाई प्रोफाइल नेता, दोनों में से तय जनता करना है। मैं किसी के मैं आलोचना नहीं कर रहा हूँ, मैं जो जनता कह रही है कि भाई हाई प्रोफाइल है, अब हाई प्रोफाइल को सिलेक्ट करेंगे या फिर सेवादार को करेंगे तो फैसला जनता ने करना है और निश्चित तौर पर मुझे जनता के ऊपर पूरा भरोसा है।
बीजेपी एक मोदी लहर की बात कर रही है, आपको लगता है कि उसका असर हिमाचल में दिख सकता है?
देखिए, मोदी कोई फैक्टर, कोई लहर हिमाचल प्रदेश में नहीं है और जहाँ तक मोदी की लहर है, ये लहर टी टेलीविज़न पे ज़्यादा नज़र आ रही है, ज़मीन पे नहीं है। किसी <clears throat> गुब्बारे को बहुत पहले एडवांस में अगर उसमें हवा भर के फुला दें तो धीरे धीरे हवा निकल जाती है। अब देखिए आने वाले समय में धीरे धीरे क्या होगा, जनता जानती है। और कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में केंद्र में जो योजनाएं बनी हैं, बहुत सारी ये योजनाएं हैं जो आम आदमी और गरीब आदमी के पक्ष में बनाई गई हैं। और कांग्रेस पार्टी ने लंबे समय तक राज किया है और राज करने के बाद हम ये कह सकते हैं कि जहां एक सुई तक नहीं बनती थी, आज यहाँ पर क्या-क्या बन रहा है, देश कहाँ पहुँचा है। हम लोग साइकिल की बात करते थे, साइकिल पे आज हर घर में गाड़ी है। तो तरक्की तो हुई है और तरक्की हुई है तो ये कांग्रेस के राज में हुई है।
आपने हर घर में गाड़ी की बात कही, लेकिन महंगाई, भ्रष्टाचार के आरोप लगे, बेरोजगारी बढ़ी है, मानते हैं आप यूपीए सरकार के कार्यकाल में?
देखिए, पॉपुलेशन भी बढ़ रही है, बेरोजगारी भी बढ़ रही है, और जहाँ तक भ्रष्टाचार की बात है और महंगाई की बात है, ये तो ग्लोबल प्रॉब्लम्स हैं। अगर भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार कांग्रेस के शासन में किसी भी ने किया है तो कांग्रेस पार्टी ने उसको शेल्टर नहीं दिया है।
पर इसका हल तो सरकारों को ही निकालना होता है ना। पर उसका नुकसान देश को तो हुआ।
अगर किसी ने किया तो उसको सजा भी दी है। और भ्रष्टाचार कोई कांग्रेस के शासन में नहीं, भारतीय जनता पार्टी का भी जब राज रहा है तो भ्रष्टाचार के मामले तब भी हुए हैं। और बेरोजगारी और महंगाई ये ग्लोबल प्रॉब्लम्स हैं। महंगाई हिंदुस्तान की नहीं बात कर रहा हूँ मैं, ये ग्लोबल प्रॉब्लम है, सारी दुनिया में ये महंगाई जो है वो बढ़ रही है। और महंगाई बढ़ रही है तो पैसा भी उस तरीके से लोगों का फ्लो बढ़ रहा है, इसलिए कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। ठीक है महंगाई है पर तो सारी दुनिया में बढ़ रही है।
हिमाचल में चार लोकसभा सीटें हैं, आपको लगता है कि कांग्रेस कितनी सीटें निकाल पाएगी?
हंड्रेड परसेंट रिजल्ट होगा, चारों जीतेंगे।
चारों सीटें।
और
क्यों क्यों ऐसे लग रहा है आपको कि चारों सीटें, क्योंकि अभी तो एक सीट है कांग्रेस के पास।
हिमाचल प्रदेश के लोग बहुत समझदार हैं और प्रदेश में राजा वीरभद्र जी की सरकार है और एक वर्ष में जो काम हुए हैं वो एक ऐतिहासिक निर्णय लिए गए हैं। अब मैं बताता हूं आपको कि एक वर्ष में साढ़े तीन सौ स्कूल अपग्रेड हुए हैं। एजुकेशन का जो सिस्टम है उसको सुदृढ़ किया गया। साढ़े तीन सौ स्कूल मुझे लगता है पंद्रह साल में नहीं होते हैं अपग्रेड। वहाँ पर पचास हॉस्पिटल नए खोलने की <clears throat> इजाज़त दी गई है। वहाँ पर सात सब डिवीज़न खोले गए हैं और वहाँ पर तीन नए मेडिकल कॉलेज जो हैं वो स्वीकृत केंद्र सरकार की तरफ से हुए हैं। बहुत सारे पंद्रह पंद्रह जो हैं नए कॉलेज हिमाचल प्रदेश में खोले गए हैं और बहुत सारे काम हुए हैं। बच्चों के लिए फ्री ट्रैवलिंग जो है स्कूल के बच्चों के लिए, सरकारी स्कूलों में जो बच्चे पढ़ते हैं उनको फ्री ट्रैवलिंग जो है दी गई है। जो बुज़ुर्ग हैं उनको पेंशन जो है एक हज़ार रुपया पेंशन सबके लिए लगा दी जो अस्सी वर्ष के ऊपर हैं और कोई पेंशन उनको नहीं मिलती है। बहुत सारी योजनाएं जो हैं वो हिमाचल प्रदेश सरकार में राजा वीरभद्र जी के नेतृत्व में अभी बनी हैं, इम्प्लीमेंट हुई हैं और लोग उनसे सहमत हैं और लोग उनके पक्ष में ये जो हैं ये बिल्कुल वोटिंग करेंगे, हंड्रेड परसेंट करेंगे और ये चारों सीटें जीतेंगे।
भ्रष्टाचार को लेकर जुबानी जंग चलती रहती है, बीजेपी कांग्रेस पर आरोप लगाती है, कांग्रेस बीजेपी पर। किसे ज़्यादा लगता है छवि को नुकसान होता है।
देखिए, मैं व्यक्तिगत तौर पर यह कहना चाहूँगा कि हम भी ये चुनाव लड़ रहे हैं और हम किसी पर आरोप नहीं लगा रहे हैं। मैंने कोई किसी पर आरोप नहीं लगाया, हम शिष्टाचार से चुनाव लड़ना चाहते हैं, परंतु हम भी शिष्टाचार तक तभी लड़ पाएंगे जब तक दूसरे लड़ना चाहेंगे। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि ये चुनाव शिष्टाचार से होगा। हम किसी के ऊपर कीचड़ फेंक कर ये चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं और ये चुनाव जो है हम अपनी पॉजिटिविटी, अपने काम, अपना एजेंडे को लेकर लड़ना चाहते हैं। और किसी ने किया भी है भ्रष्टाचार तो उसका भुगतान उसको करना पड़ेगा, कोई भी हो, एबीसी कोई भी हो। इसलिए हम ये चुनाव शिष्टाचार से लड़ने के मूड में हैं।
कांगड़ा सीट में किस तरह का मुकाबला देखते हैं? राजन सुशांत हैं, शांता कुमार है, उसके बाद सामने आपके प्रत्याशी।
कांगड़ा में निश्चित तौर पर कांग्रेस का प्रत्याशी जीतेगा, हंड्रेड परसेंट जीतेगा, क्योंकि श्री शांता कुमार जी की सेवा में राजन सुशांत जी लगे हुए हैं और निश्चित तौर पर और कांग्रेस पार्टी हमारा बिल्कुल कंफर्टेबल।
नहीं, आपको लगता नहीं कि वो आम आदमी पार्टी में आ चुके हैं राजन सुशांत, और भ्रष्टाचार के तमाम आरोप उन्होंने लगा, अब सामने शांता कुमार जैसे दिग्गज हैं, तो यहाँ कांग्रेस प्रत्याशी को थोड़ी मुश्किल हो सकती है।
देखिए, दिग्गज जो हैं वो भी हारे हैं, पहले कई बार हारे हैं। ये जनता है, लोकतंत्र है, फैसला तो जनता ने करना है। परंतु जहाँ तक कांगड़ा पार्लियामेंट के समीकरण बन रहे हैं, मुझे निश्चित तौर पर ये समीकरण जो है वो कांग्रेस के प्रत्याशी के पक्ष में नज़र आ रहे हैं। और मेरा अपना मानना है कि हिमाचल प्रदेश में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट जो है वो राजा वीरभद्र जी के नेतृत्व में आने वाला है।
आखिरी सवाल, हमीरपुर की जनता राजेंद्र rana जी को वोट क्यों दे?
वो इसलिए देगी कि rajinder rana ने हमेशा एक सेवक के तौर पर सेवा की है। छोटे से छोटा बच्चा और बुजुर्ग तक rajinder rana के काम को हर आदमी पहचानता है। और कहते हैं ना कि a man is known by his deeds, आदमी की पहचान तो उसका काम है, उसके कर्म है। इसलिए मुझे अपने काम पर भी, मुझे अपने कर्म पर भी भरोसा है। और हमीरपुर की जनता बड़ी प्रबुद्ध है, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, लिटरेसी में सबसे हायर हाई हमीरपुर ही है। इसलिए वो समझदार लोग हैं और समझदार लोग ठीक फैसला लेते हैं।
शुक्रिया हमारे साथ इस पूरी बातचीत के लिए।
Thank you.
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।